दोस्तों, क्या आपको पता है दुनिया में कुल तितलियों की कितनी प्रजातियां हैं? अगर नहीं तो चलो आज हम आपको बता दें कि कुल 24 से 25 हजार तक तितली की प्रजातियां हैं। अटलांटिका को छोड़ ये साड़ी तितलियां हर जगह पाई जा सकती है। एलेक्जेंड्रा बर्डविंग ये दुनिया की सबसे बड़ी तितली है। इस प्रजाति की खोज 1906 में अल्बर्ट स्टीवर्ट ने की थी, जो वाल्टर रोथ्सचाइल्ड द्वारा नियोजित एक कलेक्टर थे। इस प्रजाति में नर और मादा दोनों होते हैं। मादा तितली एलेक्जेंड्रा बर्डविंग विंग्स यानी उनके पंख स्पष्ट रूप से गोलाकार होते हैं। नर तितली के मुकाबले मादा तितली के पंख बड़े होते हैं। मादा के पंख 25 सेंटीमीटर यानी 9 इंच से लेकर 11 इंच तक हो सकते हैं। उनके शरीर की लंबाई ये अधिकतम 8 सेंटीमीटर यानी 3 इंच तक होते हैं और उनके शरीर का द्रव्यमान 12 ग्राम यानी 0.42 औंसद तक हो सकता है। ये नर से थोड़ी बड़ी होती है। मादा के पंख ज्यादातर भूरे होते हैं, जिन पर सफेद रंग के निशान होते हैं। उसका मध्य भाग पीले रंग के त्रिकोणी आकार जैसा होता है और उसके हिंडविंग भूरे रंग के होते हैं। उनका शरीर क्रीम रंग का होता है और बुरे वक्ष पैर लाल रंग का एक छोटा भाग होता है। नर तितली का पंख कोणीय एपिस के साथ लंबे होते हैं। उनका पंखों का रंग काला और नीले इंद्रधनुष जैसा हरे रंग का होता है। इनके पंखों पर काली नसों जैसे आकार दिखाई देते हैं। नीचे के पंख पर नीला और हरा रंग का बना हुआ होता है। नर तितली के पंख ये मादी तितली से छोटे होते हैं। इनका मध्य भाग, पेट का भाग पीले रंग का होता है। नर तितली के पंख ये लगभग 20 सेंटीमीटर यानी 8 इंच का होता है। आमतौर पर ये कभी 16 सेंटीमीटर यानी 6 इंच तक भी हो सकते हैं। इस तितली के अंडे पीले रंग के और बड़े और चपटे होते हैं। मादी अपने जीवन काल में 240 से ज्यादा अंडे देती है। ये तितलियां ज्यादातर इनका पोषण अरिस्टोलोकिया नाम के वनस्पति से करती है। लार्वा से लेके प्यूपा अवस्था तक ये तितली छह हफ्ते तक का समय लेती है। प्यूपा गोल्डन येलो रंग के होते हैं। ये तितलियां जंगल में ज्यादा ऊंचाई तक उड़ सकती है। जो फूल इनका वजन झेल सके ऐसे ही फूलों पर ये बैठती है। ये ज्यादा देर जासवंदी जैसे फूलों से मध पीकर रहती है। फिलहाल ये प्रजाति देखना मुश्किल हो गया है। ये प्रजाति धरती से धीरे धीरे विलुप्त होती जा रही है। ऑस्ट्रेलिया के उत्तर में न्यू गिनी बैट पर ओरो नाम के राज्य के फ्याग पैर इन तितली के चित्र दिखाई देता है। दोस्तों, अगर आपको हमारी ये जानकारी पसंद आई हो तो हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, लाइक और शेयर करें। हम और ऐसी मनोरंजक फैक्ट्स आपके लिए लाते रहेंगे। मिलते हैं अगली वीडियो में। धन्यवाद।